Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So guys, जैसे कि आप सब अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं कि आज एक बहुत इंपॉर्टेंट छोटा सा वीडियो हम डिस्कस करेंगे, लेकिन वेरी इंपॉर्टेंट है, साइज में छोटा लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। राबी का क्रॉप्स का एमएसपी अनाउंस हुआ है अभी रिसेंटली 2023-24 राबी सीजन के लिए। So that will be very important. आप नाबार्ड का फेज टू देने जा रहे हो, आप FCI का एग्जाम दे रहे हो, आप एग्रीकल्चर का ibps afo का पेपर दे रहे हो, या कोई भी आप एग्जाम दे रहे हो एग्रीकल्चर का या जनरल एग्जाम्स भी, तो ये बड़ा एक इंपॉर्टेंट लेक्चर आपके लिए होने वाला है। इसमें से डायरेक्ट क्वेश्चंस आपसे पेपर के अंदर पूछे जाते हैं ऑब्जेक्टिव। और मैं जो बच्चे नाबार्ड फेज टू का पेपर देने जा रहे हैं इस मंथ, उनको भी बता दूं कि सब्जेक्टिव के अंदर भी इसका यूज काफी ज्यादा आप कर सकते हो, रेफरेंस देने के लिए, एग्जाम्पल देने के लिए, ठीक है। तो फटाफट से हम इसको डिस्कस करेंगे। एक बेटा 2000 प्लस नॉन वीडियो MCQ course है, इसको जरूर परचेज करो। It is very important for you कि आप इसको परचेज करें अगर आप एग्रीकल्चर बेस्ड एग्जाम्स देना चाहते हैं तो। तीन सौ रुपए में आपको कोर्स मिल जाता है Discount Code लगाने के बाद, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। <coughs> चलिए, तो एमएसपी की अब हम बात कर लेते हैं। तो सरकार ने, कैबिनेट ने इसको अप्रूव कर दिया है बेसिकली, ठीक है। अब 2023-24 का ये, ये अच्छे से आपने ध्यान में रखना है, ओके। अब जो एब्सोल्यूट एमएसपी का जो हाईएस्ट इंक्रीज आया है वो आया है बेटा लेंटिल के अंदर। लेंटिल में सबसे ज्यादा सरकार ने एमएसपी इंक्रीज किया है। अगर हम पिछले आ, साल के मुकाबले या पिछले सीजन के मुकाबले देखते हैं तो पांच सौ रुपए से इंक्रीज कर दिया है पर क्विंटल का। और उसके बाद दूसरे नंबर पर रेपसीड एंड मस्टर्ड है, 400 पर क्विंटल से इंक्रीज कर दिया है। वो क्वेश्चन इस तरीके से भी पेपर के अंदर पूछ सकता है ऑब्जेक्टिव में कि राबी 23-24 के लिए कौन सी क्रॉप का एमएसपी में सबसे ज्यादा इंक्रीज देखने को मिला है इन टर्म्स ऑफ रुपीस, ठीक है। परसेंटेज की बात नहीं कर रहे हैं, रुपीस की बात कर रहे हैं। तो रुपीस की टर्म में सबसे ज्यादा इंक्रीज किसके अंदर देखने को मिला है? सबसे ज्यादा इंक्रीज देखने को मिला बेटा आपका लेंटिल के अंदर, मसूर के अंदर पांच सौ रुपए पर क्विंटल का, ठीक है। उसके बाद मस्टर्ड और रेपसीड दूसरे नंबर पर आ गया। सैफ्लावर का 209 पर क्विंटल का इंक्रीज हुआ है। वीट के लिए 110 रुपए पर क्विंटल का इंक्रीज हुआ है पिछले के मुकाबले। एंड ग्राम एंड बार्ले का आपका सौ रुपए पर क्विंटल का इंक्रीज हुआ है। ये टेबल देख लो, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब इसमें से टेबल में से ये भी समझ लो कि आपके लिए क्या-क्या जरूरी है। तो सबसे पहले तो देखो जो 2022-23 का है उसमें वीट का था 2015, अब ये हो गया है 2125, तो 110 रुपए का एब्सोल्यूट इंक्रीज इसमें आपको देखने को मिला है। एक तो ये याद रख लेना। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन भी याद होनी चाहिए 1065 का। और अगर आप कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के मुकाबले एमएसपी देखते हो तो 100% का रिटर्न है, ठीक है, 100% का रिटर्न है ओवर कॉस्ट। ये बात हमेशा याद रखनी है। 2018-19 में सरकार ने ये बोल दिया था कि भैया जो भी एमएसपी होगा वो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन से कम से कम 1.5 टाइम्स होना चाहिए, डेढ़ गुना होना चाहिए। तो ये 100% का इंक्रीज है, ऑलमोस्ट डबल हो गया, ठीक है। उसके बाद बार्ले का देख लो, 1635 था पिछली बार, इस बार 1735 हो गया। तो एब्सोल्यूट, अ, अगर हम इंक्रीज इन एमएसपी की रुपीस में बात करें तो 100 रुपीस का इंक्रीज देखने को मिला है, ठीक है। और रिटर्न ओवर कॉस्ट देखोगे तो 60% का है। ग्राम की अगर बात करें 5230, इस बार का एमएसपी है 5335, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है three two, three two zero six, rupees में 105 रुपए का इंक्रीज हुआ है। और अगर आप रिटर्न ओवर कॉस्ट देखते हो तो 66 है। लेंटिल मसूर सिमिलरली पिछली बार था 5500, इस बार 6000 कर दिया है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है 3239, इंक्रीज इन एमएसपी 500 रुपए का है पिछले साल के मुकाबले, और अगर आप रिटर्न ओवर कॉस्ट देखते हो तो 85% का। रेपसीड एंड मस्टर्ड का जो पिछली बार एमएसपी था that was 5050, इस बार 5450 कर दिया है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन 2670 है, एमएसपी में जो इंक्रीज हुआ है 400 रुपए का, और अगर आप कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के मुकाबले एमएसपी देखते हो तो 104% है। सैफ्लावर की अगर हम बात करें तो 5441 एमएसपी था 2022-23 में और 23-24 में 5650 हो गया। 3765 कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है, इंक्रीज इन एमएसपी 209 है और रिटर्न ओवर कॉस्ट जो है वो आपका 50 है। देखो अच्छा, अब क्वेश्चंस के पैटर्न समझ लो किस किस तरीके से पूछे जा सकते हैं। एक तो वो सीधा पूछ सकता है, जो सबसे डायरेक्ट क्वेश्चन है वो ये रहा, यहां पर मैंने दिखाया है कि कैबिनेट ने रिसेंटली एमएसपी अनाउंस किया है, वीट का एमएसपी क्या है, ठीक है। ये तो आसान सा क्वेश्चन है, आप इजीली आंसर कर दोगे 2125, ठीक है। तो एक तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन हो गया, ठीक है। बाकी के क्वेश्चंस भी समझ लो कि किस तरीके से वो पूछेगा। दूसरा वो क्वेश्चन इस तरीके से पूछ सकता है कि किस क्रॉप के अंदर, किस राबी क्रॉप के लिए 2023-24 के लिए एमएसपी का जो इंक्रीज है एब्सोल्यूट टर्म्स में वो सबसे ज्यादा है। तो दूसरे टाइप का क्वेश्चन ये हो गया जिसके अंदर आपका आंसर आ जाएगा लेंटिल आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि सबसे ज्यादा इंक्रीज लेंटिल का देखने को मिला है। और सबसे कम इंक्रीज अगर हम अगेन उसमें बात करें तो वो बार्ले का देखने को मिला है, 100 रुपए का इंक्रीज है। सिमिलरली वो आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि किस क्रॉप का एमएसपी जो है रिटर्न ओवर कॉस्ट सबसे ज्यादा दे रहा है, ठीक है, रिटर्न ओवर कॉस्ट किस क्रॉप का सबसे ज्यादा दे रहा है। तो आप देखोगे कि रेपसीड एंड मस्टर्ड का जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है और जो एमएसपी है, तो एमएसपी इस पे 104% का रिटर्न दे रहा है। तो ये भी एक टाइप का क्वेश्चन हो गया। ये भी एक टाइप का क्वेश्चन वो आपसे पूछ सकता है कि कौन सी क्रॉप का जो रिटर्न है वो सबसे ज्यादा है, तो आप कह दोगे कि रेपसीड एंड मस्टर्ड का सबसे ज्यादा है, followed by wheat. Absolute terms में लेंटिल का सबसे ज्यादा है, लेकिन अगर हम, अ, रिटर्न ओवर कॉस्ट की बात करेंगे तो वो रेपसीड एंड मस्टर्ड का सबसे ज्यादा है, फॉलोड बाय वीट। तो ये भी एक तरह का क्वेश्चन वो जो है आपसे पूछ सकता है। ibps afo जैसे एग्जाम्स के अंदर वो इंक्रीज इन एमएसपी पे भी सवाल पूछ सकता है कि इंक्रीज इन एमएसपी कितना है, ठीक है, कि किस क्रॉप के लिए कितना इंक्रीज आया।
अगेन एग्रीकल्चर ibps afo के पेपर के अंदर वो ये भी पूछ सकता है कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कितना है, एमएसपी पिछले साल का कितना था वो पूछे जाने के चांसेस कंपैरेटिवली कम है, और हर क्रॉप का एमएसपी तो वो डेफिनेटली आपसे पूछ ही सकता है, ये भी एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट जो है वो बन जाता है। तो 6 से 7 क्वेश्चंस की प्रोबेबिलिटी जो है इसमें से बनती है अलग-अलग पैटर्न्स में, जो वो आपसे डायरेक्टली पेपर में पूछ सकता है, तो इसको अच्छे से आप कवर कर लीजिएगा। चलिए, तो इस लेक्चर के अंदर दोस्तों इतनी ही बात करनी थी हमें, and definitely will keep on bringing the good videos for you. और अगर आपको वीडियो में मजा आ रहा हो तो उसको लाइक जरूर करें, कमेंट करके जरूर बताएं कैसा लगा, और चैनल को शेयर जरूर करें। सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए all the best and bye.